Hello everyone, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ खस्ता करारी khari की रेसिपी। इस khari को मैंने तल करके बनाया है। जिन लोगों को बेकिंग वगैरह में प्रॉब्लम आती है वो इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। और इस रेसिपी को बना करके आप जब चाय के साथ खाएंगे तो चाय का स्वाद एकदम दोगुना हो जाएगा। परफेक्ट परतों वाली khari को बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ 3/4 कप के बराबर वनस्पति घी। bakery वाले भी मार्गरीन को बनाने के लिए देसी घी या बटर का इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि वनस्पति घी से मार्गरीन बनाते हैं। और अब इस घी में मैं 1 टीस्पून मैदा का डाल रही हूँ। और अब एक बाउल में मैं आइस क्यूब्स का लूँगी और वनस्पति घी और मैदा को इसी के ऊपर रख करके फेंटना स्टार्ट करूँगी। और तब तक इसको फेंटूँगी जब तक कि ये एकदम सॉफ्ट और फ्लफ़ी ना हो जाए। वनस्पति घी और मैदा को मैंने लगभग 5-7 मिनट फेंटा है और ये एकदम सॉफ्ट और फ्लफ़ी हो गया है और पहले से इसका कलर भी लाइट हो गया है। और ये हमारा होममेड मार्गरीन बन करके तैयार हो गया है। एक परात में मैं लूँगी 2 कप मैदा, 3/4 चाय चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। 4 टेबलस्पून रिफाइंड, 1/4 टीस्पून नींबू का रस लिया है। इस रेसिपी में आप नींबू का रस ज़रूर डालिएगा, नींबू के रस को आप स्किप मत कीजिएगा। नींबू के रस से परफेक्ट लेयर बन करके आएंगी और सारी चीज़ों को मिक्स करना है। और अब मैं ले रही हूँ एकदम बर्फ़ का चिल्ड पानी, इसी से मैं आटा लगाऊंगी। तो यहाँ पर मैं रोटी की तरह आटा लगा लेती हूँ। तो रोटी की तरह एकदम सॉफ्ट आटा मैंने लगा लिया और इसको ढक करके 10 मिनट के लिए रेस्ट कराएंगे। और 10 मिनट बाद रेस्ट करने के बाद में इस आटे को वापस अच्छी तरह से गूँथ लेंगे। और अब एक सरफेस पर मैदा को डस्ट करना है और इस आटे का 2 पार्ट करना है। और अब एक पेड़े को लेकर के इसको पतला पतला बेल लेंगे, एकदम पतला बेलेंगे। जितना पतला आपसे हो सके उतना पतला आप बेल लीजिए। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि इसका शेप गोल ही हो, क्योंकि हमें सिर्फ पतली शेप की ही रोटी चाहिए। गोल हो या ना हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो देखिए ये मैंने कितनी पतली शीट को बेल लिया है। और अब हाथ में मार्गरीन को लेकर के सारी तरफ बराबर से शीट पर फैला देना है। चम्मच या ब्रश से मार्गरीन अच्छी तरह से नहीं फैलेगा, इसलिए हाथ से ही इवनली चारों तरफ मार्गरीन को फैलाना है। और अब मैदे की शीट इस तरह से फोल्ड कर लेना है और दूसरे साइड से भी पकड़ करके इस शीट को फोल्ड कर देना है। जैसे लिफाफा होता है उसी तरह से बना लेना है। और हाथ में थोड़ा सा मार्गरीन ले करके फिर से शीट के ऊपर फैला देना है। देखिए जैसे जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ बस वैसे ही करते जाइए। और अब शीट को उठा करके फिर से फोल्ड कर देना है।
और अब इस समय मार्गरीन को नहीं लगाना है। और जैसे जैसे मैं मोड़ रही हूँ बस उसी तरह से मोड़ देना है। देखिए इस तरह से मोड़ना है, फिर एक फोल्ड और करना है और फिर से मैदे से डस्ट करेंगे और फिर पतला सीट बेलेंगे। और फिर से उसी स्टेप को दोहराना है, जैसे सीट पर मार्गरीन को लगाना है, सीट को फोल्ड करना है, फिर मार्गरीन को लगाना है और इस बारी मार्गरीन को नहीं लगाएंगे और सीट को फोल्ड करके फिर वापस बेलेंगे। तो यहाँ पर मैंने 4 बार इस प्रोसेस को रिपीट किया और अब लास्ट बार इस सीट को ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है, पहले हाथ से शेप दे देंगे, उसके बाद थोड़ा मोटा ही शीट को बेलेंगे। तो आखिरी बार मैंने इतनी मोटी शीट को बेला है और जहाँ जहाँ शीट शेप में नहीं थी वहाँ पर मैं थोड़ा सा शेप दे दे रही हूँ। आप चाहें तो चाकू से कट करके भी शेप को दे सकते हैं। और अब थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे मार्क दे दे रही हूँ ताकि इक्वल साइज़ की खारियाँ बन करके तैयार हों। नीचे से भी सेम साइज़ का मार्क दे दूँगी। अब इनकी लंबी लंबी खारियों को मैं पिज़्ज़ा कटर से कट कर ले रही हूँ। आप चाहें तो चाकू से भी इसको कट कर सकते हैं और बीच से भी इनको कट कर लूँगी। चाहें तो आप लंबी लंबी खारियों को भी तल सकते हैं। इसी तरह से सारी खारियों को बना लेना है। और मैंने पहले रेसिपी रिकॉर्ड की थी, उसका तेल बचा हुआ था तो उस तेल को मैं गर्म कर ले रही हूँ। तेज़ गर्म ये तेल है और इसी में इन खारियों को डाल देना है। पहले कुछ सेकंड के लिए तेज़ आंच पर इनको तलना है, उसके बाद गैस की फ्लेम मीडियम कर देना है। मीडियम करने के बाद में थोड़ी सी फिर गैस की फ्लेम को धीमा करके इन खारियों को तल लेना है। जैसे जैसे ये खारियाँ लाल होती जाएंगी इनकी परतें जो हैं निकल करके बाहर आती जाएंगी और फिर अपने मन चाहे कलर में इन खारियों को तल लेना है। इसी तरह से सारी खारियों को बना करके तैयार कर लेना है। खारी को बनाते समय स्टेप बाय स्टेप आप मेरी इस रेसिपी को फॉलो करेंगे तो आपकी भी खारी खस्ता करारी और परतदार बनेगी। साथ ही जितनी बार आप मार्गरीन को लगा करके शीट को फोल्ड करेंगे उतनी ही Layered khari बन करके तैयार होगी। जब यह खारी बन जाए तो उसको फैला करके ठंडा होने के लिए रख दीजिए। ठंडा होने के बाद में ये एकदम खस्ता करारी बन करके तैयार हो जाएंगी। तो उम्मीद करते हैं आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें। और साथ ही साथ अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care. Thank you so much for watching this video.